चलो टीलू बेटा, जल्दी करो, तुम्हें मोसी के घर आना है या नहीं? चलो जल्दी जल्दी हाँ मम्मी, बस एक मिनट, मैं मेरी पढ़ाएकी किताबे ले रहा हूँ जल्दी करो बेटा, नहीं तो पंची बस निकल जाएगी लाडो चिडिया थोड़े दिनों के लिए अपने बहन माया चिडिया के यहां जा रही है तबी उसे रास्ते में कालू कवा रोक लेता है अरे लाडो, ये बैग बैग भरके कहां जा रही हो? कालू बैया मैं थोड़े दिलों के लिए अपने बहन के घर जा रही हूँ बहुत दिनों से वो मुझे बुला रही है लेकिन घर के कामों की वज़े से मेरा जाना ही नहीं हो रहा लेकिन अब मेरी बहन माया के बेटी की सगाई है इसले मुझे अब तो जाना ही पड़ेगा अच्छा अच्छा ठीक है तुम जाके आओ लेकिन लाडो तुम जल्दी वापस आ जाना क्या तुम भूल गई? एक हपते बाद मेरे भी बेटे की सगाई है आ कालो भया मुझे याद है मैं जल्ली आ जाओंगी अब मैं चलती हूँ नहीं तो मेरी पंची बस छूट जाएगी लाडो वहाँ से निकल कर पंची बस टॉप पर आ जाती है थोड़ी ही देर में पंची बस आ जाती है लाडो बस में बेट कर अपनी बेहन की गर की तरफ निकल पड़ती है येए मैं अपनी मोसी के गर जा रहा हूँ राथ हो जाती है अरे वहाँ ये कौन सा चंगल है इतने सारे पक्षियों की घूसले देख़र मेरे तो मूँ में पानी आ गया मैं बहुत देर से उड़ रही हूँ कुछ दिनों के लिए मैं इसी जंगल के बाहर अपना डेरा बसा लेती हूँ हाँ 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 इम रेम क्लीम चूँ सुबह हो जाती है हे उपरवाले ये क्या हो गया मेरे अंडे कहां गये तबी वहाँ पर रानो चुड़िया आ जाती है अरे पलपल क्या हो गया तुम रो क्यों रही हो क्या बताओ रानो कल रात को सोने तक मेरे अंडे घूसले में ही थे लेकिन सुबह जब मैंने उटकर देखा तो मेरे अंडे कह ए थे पता नहीं मेरे अंडे किसने चोरी किये लगता है जंगल में कोई शिकारी पंची गुसाया है ये बात पूरे जंगल में फैल जाती है सारे पंची सतर्खो जाते है लेकिन रानो चुड़िया बहुत डरी हुई थी क्योंकि उसने सुबह ही दो अंडे दिये थे रात हो गई रानो चुड़िया आखो में तेल डाल कर अपने अंडो की रक्षा कर रही थी सारे पंची अपने अपने घुसले में सो रहे थे रात थोड़ी गेरी हो गई इधर चुड़ियल फिर से अंडे खाने के लिए पक्षी का रूप लेकर जंगल में आ जाती है अंडो की खोज में वो जंगल के उपर से उड़ रही थी थोड़ी देर खोज करने पर वो रानो चुड़िया के गुसले के पास रुख जाती है मुझे इसी गुसले से अंडे की खुशबुआ रही है चुड़ल खिर्की से जाक कर देखती है देखती है तो क्या रानो चुड़िया अपने अंडो को पंखो के नीचे चुपा कर बेटी हुई थी अरे आधी रात हो गई है फिर भी ये चुड़िया क्यों जाग रही है मुझे आप मेरे जादू से इसे अपने वश में करना होगा चुड़िया अपनी जादू से रानो चुड़िया को अपने वश में कर लेती है जैसे ही रानो चुड़िया के वश में आ जाती है चुड़िया अपने हाथ लंबे कर लेती है और रानो चुड़िया के दोनो अंडे चुरा कर वहां से चली जाती है चुरेल का जादू सुबह होने तक चलता रहा जैसे ही जादू का असर खतम हो गया रानो चिडिया होश में आ गई उसने देखा उसके भी दोनों अंडे गायब हो गए थे सुबह होते ही सारे जंगल में अफरा तफरी मच गई रानो चिडिया जोर-जोर से रोने लगी तभी वहाँ पर कालू कवा आ गया अरे रानो क्या हुआ तुम रो क्यों रही हो क्या बताओ कालू भया कल सुबह किसे ने बुल-बुल चिडिया के अंडे चुराए थे और आज मेरे भी अंडे चोरी हो गए है मैं तो रात भर आखों में तेल डालकर मेरे अंडो की रक्षा कर रही थी लेकिन पता नहीं मुझे आदी रात तक तो सब कुछ याद है लेकिन आदी रात के बाद का मुझ भी याद नहीं आ रहा सुबह जब मेरी आके खुल गई तब मैंने दीखा कि मेरे भी अंडे गायब थे रानो की बात सुनते ही कालो कवा सोच में पड़ गया कि ऐसा कैसे हो सकता है लगता है जंगल में सच में कोई चालाक शिकारी पंची गुस आया है वो दिन में नहीं रात में शिकार कर रहा है मैं एक बार जाकर पूरा जंगल चान मार लेता हूँ देखता हूँ कोई नया पंची का घुसला मुझे दिख जाए कालो जंगल के उपर से उड़ रहा था थोड़ी देर ऐसे ही खोच करने पर जंगल के बाहर एक बड़े से अजीब से डरावने पेड के एक टैनी पर कालो को एक अंजान गोसला दिख जाता है वो तो अच्छा हुआ कि उस वक्त वो चुडेल खाने की तलाश में गोसले से बाहर गई थी अरे ये किसका गोसला है पहले तो ये गोसला यहाँ नहीं था मुझे गोसले के पास जाकर देखना पड़ेगा लगता है गोसले में कोई नहीं है मैं अंदर जाकर देखता हूँ तभी मुझे सच्चाई का पता चलेगा कालो चुपके से गोसले के अंदर जाकर देखता है अंदर जाते ही कालू की आखे फटी की फटी रह जाती है पूरे घोसले में हड्डियों के कंकाल पड़े हुए थे अंडों के चिलके और तंतर मंतर का सामान भी पड़ा हुआ था कालू समझ जाता है कि ये कोई मामूली पंची का घोसला नहीं है कालू एक से किंद का भी वक्त ना गवाते हुए वहां से अपनी जान बचा कर निकल लेता है और पास वाली एक पेड की टहनी पर एक बड़े से पत्ते की पीची छुपकर उस गोसले पर नजर रखता है दीरे दीरे शाम हो जाती है तबी वहां पर चुडेल पक्षी के रूप में उड़ते हुए आ जाती है गोसले के पास आते ही वो अपने असली रूप में आ जाती है और गोसले के अंदर चली जाती है ये सब नजारा कालू पास वाले पेड की टहनी पर बेट कर देख रहा था अच्छा तो ये एक जादुगर्नी चुडेल है लगता है यही रात में जंगल में आकर पक्षियों के अंडे चुरा कर खा रही है इसके पहले कि ये आज रात को फिर से किसी के अंडे चुरा कर खा ले उसके पहले मुझे इसी सबक सिखाना पड़ेगा कालु सीधा वहां से निकल कर तंतर मंतर करने वाले चादुगर्नी तोते के पास आ जाता है कालु सारी बाते तोते को बता देता है बस इतनी सी बात मैंने ऐसे बहुत सारे चुडेलों को धूल जटाई है रुको मैं अभी तुमें इसका उपाय बताता हूँ चादुगर्न तोता अपनी पोटली से बड़ा सा जादुई अंडा निकाल लेता है और कालु के सामने रख देता है कवे मेरी बात ध्यान से सुन ये कोई मामुली अंडा नहीं है ये एक जादुई अंडा है अब तुझे सिर्फ एक काम करना है कैसे भी करके तुम्हे उस चुड़ेल को इस अंडे के पास लिकराना होगा और जैसे ही वो चुड़ेल इस अंडे को छूलेगी वो तुरंत इसके अंदर कैद हो जाएगी उसे इस अंडे तक कैसे लाना है ये मैं अच्छी तरह से जानता हूँ आप बस ये अंडा यही पर रख दीजिए और यही कही आसपास छुप जाएए अगर वो यहां आ गई और उसके अंडे को छूने पर भी अगर वो इसके अंदर कैद नहीं हुई तो आप कोई दूसरा जादू करके उसे कैद कर लेना ठीक है अब जल्दी जाओ और उस चुडेल को यहां तक लेकर आओ रात हो गई थी सारे पंची सो गए थे इधर कालू चुके से चुडेल के गोसले के खिड़की के पास आ जाता है और बड़बडाने लगता है कालू की ये सारे बाते चुडेल अंदर से सुन रही थी कि इतने दिन हो मैंने शत्रमुर्ग का अंडा नहीं खाया मुझे शत्रमुर्ग का अंडा बहुत पसंद है इसके पहले की ये कव्य का पिल्ला उस अंडे को खाले मैं उसके पहले ही वहां पर चिली जाती ही चुडल बिना अपना रुप बदले गोसले से निकल पड़ती है और कालू के पहले ही अंडे के पास आ जाती है जैसे ही वो अंडे को चू लेती है वो उस अंडे के अंदर कैध हो जाती है तो दोस्तो कैसी लगे आपको हमारी ये कहानी दोस्तो ये कहानी यहाँ पर ही कतम नहीं होती अगर आपको इसका अगला पार्ट देखना है तो हमें कमेंट्स में जरूर बताना और ये स्टोरी अच्छे लगे तो लाइक और शेर जरूर कर देना